Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज के वीडियो में crypto market News के ऊपर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखते हैं मार्केट के सेंटीमेंट को और बात करें यहाँ पर फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के मीटर की। तो फ्रेंड्स आज के दिन आप देख सकते हो ये जो मीटर है आपको 49 पर देखने को मिल रही है। वहीं कल के दिन की बात करें तो कल फ्रेंड्स ये जो मीटर था आपको 51 पर देखने को मिला था, जो कि आप बोल सकते हो कि अभी न्यूट्रल जोन में चल रहा है। इधर का सेक्टर पूरा का पूरा फ्रेंड्स फियर सेक्टर होता है। जब ये मीटर इधर आती है मतलब कि मार्केट में फियर बढ़ गया। उसी तरह से जब ये मीटर इधर आ जाएगी तो इसका मतलब मार्केट में जो ग्रीड है वो बढ़ रहा है। तो फियर कब होता है? जब ज़्यादा सेल होता है मार्केट में, जब हर मतलब मेजोरिटी जो होती है वो सेल करती है। और जब ग्रीड कब होता है? जब ज़्यादातर लोग बाई करते हैं। और अभी न्यूट्रल है मतलब बाई सेल सब कुछ हिसाब किताब में हो रहा है, जिस तरह से मार्केट पिछले एक वीक से लगातार अच्छा खासा पंप करते हुए इस रेंज में आने को मिला है। तो चलो फ्रेंड्स अब देखते हैं साथ ही साथ ओवरऑल मार्केट कैप क्या है अभी टाइम में, ग्रोथ है तो कितने परसेंट की गिरावट है तो कितने परसेंट की, और उसके अलावा जो भी मार्केट में बड़े बड़े न्यूज है उसे देखेंगे। तो फ्रेंड्स बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो टू ट्रिलियन है, यहाँ पे two point zero two trillion देखने को मिल रही है। वहीं अभी भी मार्केट में जो है ग्रोथ है इस टाइम में जो कि है एक दशमलव एक नौ परसेंट की, जो कि कम है, बट फिर भी यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिली है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ। तो फ्रेंड्स जिस तरह से आपको पता है कि ट्रेजरी जो है Crypto रेगुलेशन पे वर्क कर रही है, तो वहाँ से आपको खबर निकल कर आ रही है जो कि है यहाँ पे जेनेट येलन, ये मानती हैं और स्वीकार करती हैं कि जो Crypto है इसके फायदे हैं। तो ये इन्होंने ये जो बात है ये कही है और ये खुद जो Crypto रेगुलेशन है उसमें ये इंक्लूड है। तो ये क्या है तो फ्रेंड्स चलो नीचे अभी क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यूएस ट्रेजरी सेक्रेटरी हैं ये आपको जेनेट येलन, और इन्होंने ये माना है कि जो Crypto है मतलब cryptocurrency है उसके जो है फ़ायदे भी हैं, जिस तरह से ये लोग रेगुलेशन पे वर्क कर रहा है। तो चलो फ्रेंड्स इस वाले न्यूज़ में आपको और भी बहुत ज़्यादा करने मतलब देखने को नहीं मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ कि जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट है क्या कर रहा है, तो वर्किंग यहाँ पे दिखाया जा रहा है। और यहाँ पे इनका बोलना है कि जो cryptocurrency क्या है तो playing a significant role in the investment decisions of lots of Americans, मतलब बहुत सारे जो अमेरिकन हैं उनके जो डिसीजन है इन्वेस्टमेंट को लेकर उसमें जो cryptocurrency एक बहुत ही अहम जो योगदान है, अहम एक हिस्सा है, वो रोल प्ले कर रहा है। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हम लोग अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है ये है आपको कॉइनबेस की तरफ से, और यहाँ पे है कि जो कॉइनबेस है वो यहाँ पे क्या कर रहा है तो अपने जो सर्विसेज हैं उसमें कुछ बदलाव कर रहा है। और ये बदलाव जो है फ्रेंड्स हर जगह के लिए नहीं है, हर से मतलब कंट्री के लिए नहीं है, ये स्पेशली कुछ कंट्री के लिए किया जा रहा है। और ये क्यों कर रहे हैं, अपने जो फीचर्स है सर्विसेज उसमें बदलाव क्यों कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स अपने सर्विसेज में बदलाव कर रहे हैं ताकि ये जो लोकल जो Crypto रेगुलेशंस हैं कहाँ पे, तो कनाडा के अंदर, जापान के अंदर, सिंगापुर के अंदर जो वहाँ के जो Crypto रेगुलेशंस है, जो Crypto को लेकर कुछ नियम कायदे हैं उसको ये फुलफिल कर सके, उसका जो ये अनुपालन कर सके। तो इसलिए ये जो है इस तरह के डिसीजन लिया है या फिर अपने जो सर्विसेज में है उसमें चेंजेस ला रहा है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे यही चीज़ें बोली गई है कि यहाँ पे जो है अपने कस्टमर के लिए जो सर्विसेज किसके लिए प्रोवाइड की जाती है, कस्टमर को प्रोवाइड की जाती है, कहाँ पे, तो थ्री कंट्रीज में, तीन कंट्री में, जो कि क्या करेगा तो केवल जो इम्पैक्ट उसका होगा इस सर्विसेज में जो चेंजेज आ रही है उसका जो प्रभाव पड़ेगा वो किस यूजर्स पे पड़ने वाला है, तो कनाडा के यूजर्स पे, सिंगापुर के यूजर्स पे, जापान के यूजर्स पे, जो कि क्या करते हैं तो अपने डिजिटल एसेट्स को ट्रांसफ़र करते हैं कॉइनबेस एक्सचेंज के वॉलेट से दूसरे वॉलेट पे, कॉइनबेस के ही प्लेटफॉर्म पे। वॉलेट टू वॉलेट जो ट्रांसफ़र वगैरह है, मतलब मेन यहाँ पे एक हाईलाइट करके दिखाया गया है, और भी कुछ सर्विसेज हो सकती है जिसमें वो चेंज करेंगे, जो कि वहाँ के Crypto रेगुलेशन के अकॉर्डिंग वो कर रहे हैं, ताकि वो Crypto रेगुलेशन का अनुपालन कर सके, उसको फॉलो कर सके। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो है आपको यूक्रेन से न्यूज़ है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो यूक्रेन की सरकार है वो क्या लॉन्च कर रही है, तो म्यूजियम ऑफ वार लॉन्च करने की बात निकल कर आई है, जो कि एक एनएफटी कलेक्शन है। तो चलो फ्रेंड्स नीचे थोड़ा सा आते हैं और डिटेल्स अगर निकल जाए तो वो देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे म्यूजियम ऑफ वार जो है एनएफटी कलेक्शन के लिए यहाँ पे इसे लॉन्च किया जाएगा। और साथ ही साथ इसके बारे में और एक बार मैं अच्छे से देख लेता हूँ, और भी कुछ अगर है तो ठीक है, नहीं तो अगले आगे हम लोग बढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो भी सेल होगा, जो भी सेल जब प्रोसीड होगा उसके द्वारा जो भी फंड, जो भी पैसे आएंगे, जब आपको पता है एनएफटी जो भी होती है सेल होती है, तो जो भी पैसे आएंगे वो डायरेक्टली कहाँ जाएंगे, तो Crypto ऑफिशियल वॉलेट में जाएंगे, जो कि वहाँ के मिनिस्ट्री है, जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है यूक्रेन के, जो कि बनाया गया है, वहाँ पे जाएगा। और वो जो फंड होगा किस चीज़ के लिए काम आएगा, तो आर्मी को सपोर्ट करने के लिए, वहाँ के सिविलियंस को according to the museum website setup by the government. तो ये जो गवर्नमेंट के द्वारा म्यूजियम का जो वेबसाइट जो है उसे बनाया गया है, उसके हिसाब से ये जो है खबर निकल कर आया है कि जो भी सेल होगा, जो प्रोसीड किया जाएगा, जो भी सेल होगा उसका जो भी पैसा होगा सब डायरेक्टली कहाँ जाएगा, तो ये Crypto वॉलेट के होते हुए जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन यूक्रेन, मतलब मान लो सीधा सीधा यूक्रेन सरकार को जाएगा और वो पैसा कहाँ पे यूज होगा, तो आर्मी को सपोर्ट करने के लिए, सिविलियन को सपोर्ट करने के लिए, जिस तरह बाकी भी डोनेशन और फंडिंग को वो लोग यूज कर रहे हैं उस तरह से यहाँ से भी जो पैसा आएगा उसको वहाँ पे लोग यूज करने वाला है, जो कि है म्यूजियम ऑफ वार को क्रिएट करके, जो कि एक एनएफटी कलेक्शन होने वाली है। और इसको लॉन्च भी कौन कर रहा है, तो फ्रेंड्स यूक्रेन गवर्नमेंट ही लॉन्च कर रहा है। तो आम बात है, जब गवर्नमेंट लॉन्च करेगा तो पैसा गवर्नमेंट के पास जाएगा और गवर्नमेंट अपने हिसाब से आर्मी वगैरह जिस तरह से वार अभी भी कंटिन्यू है तो वहाँ पर यूज होगा। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो खबर है ये आपको है मलेशिया के तरफ से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कि Malaysia will not adopt bitcoin as legal tender, कि जो मलेशिया है वो बिटकॉइन को लीगल टेंडर के तौर पे, जैसे एल सल्वाडोर में जो बिटकॉइन है वो लीगल टेंडर है, तो उस तरह से ये जो है लीगल टेंडर जो है नहीं बनाएगा। और ये किसने कहा, तो गवर्नमेंट ने खुद कहा है। तो चलो फ्रेंड्स नीचे आते हैं, फटाफट से इसे भी कवर करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो मलेशिया के डिप्टी फाइनेंस मिनिस्टर, जैसा कि तस्वीर में अभी जो ऊपर में शख्स दिखे थे, उन्होंने ये क्लियर करते हुए कहा कि जो गवर्नमेंट है वो cryptocurrency को लीगल टेंडर के तौर पे एक्सेप्ट अडॉप्ट नहीं करने वाली है। और क्यों, तो cryptocurrency like bitcoin are not suitable. जो cryptocurrency है जैसे कि बिटकॉइन है, ये सूटेबल नहीं है किस तौर पे, तो पेमेंट के तौर पे यूज करने के लिए, क्योंकि इसके पास जो है कुछ लिमिटेशंस है, ऐसा इन्होंने कहा है। तो चलो फ्रेंड्स अब नीचे में और कुछ बातें नहीं है, मेन जो बातें थी यहीं पे निकल कर आ गई है। फटाफट से और भी एक दो न्यूज़ जो है उसे कवर करते हैं।
तो फ्रेंड्स इस न्यूज़ के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि जो पबजी डेवलपर है क्राफ्टन, उन्होंने किसके साथ पार्टनरशिप किया है, तो उन्होंने सोलाना लैब्स के साथ पार्टनरशिप किया है। और यहाँ पे है किस चीज़ के तौर पे पार्टनरशिप हुई है, तो to build blockchain games and services. तो ब्लॉकचेन गेम और सर्विसेज बनाने के लिए यहाँ पे पबजी के जो डेवलपर हैं क्राफ्टन, उन्होंने सोलाना लैब के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप की है, जिसके बारे में फिर से यहाँ पे कुछ बातें जो है कही हैं, जिसको मैंने साफ साफ आसान शब्दों में आपको पहले ही बता दिया। तो चलो फ्रेंड्स अब लोग बढ़ते हैं आगे अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे है कि ये जो लग्जरी आपको इटालियन रिटेलर माइकल फ्रेंच फ्रेंचीज है मोडा रिवील्स, इन्होंने क्या रिवील किया है, तो इन्होंने बोला कि इनका जो फैशन ब्रांड है वो क्या एक्सेप्ट करेगा, तो Crypto पेमेंट एक्सेप्ट करेगा। और ये है एक इटालियन आपको रिटेलर जो कि एक फैशन ब्रांड है। तो चलो फ्रेंड्स अब यहाँ पे आएंगे नीचे थोड़ा सा, तो बस वही चीज़ें जो है निकल कर आएगी कि यहाँ पे इन्होंने जो अनाउंसमेंट की है कि इनकी जो फर्म है ये Crypto एसेट को एक्सेप्ट करेगी, किस तौर पे, तो पेमेंट के तौर पे यहाँ पे एक्सेप्ट किया जाएगा। और ये बात की कौन रिवील किया, तो इन्होंने खुद कम, ये कंपनी के द्वारा रिवील की गई है। और ये जो डिसीजन है ये माइकल फ्रेंचाइजी जो कि मोडा ऑनलाइन मैगजीन के आर्टिकल में इस तरह से बातें निकल कर आई कि इट्स टाइम फॉर Crypto. तो लगभग जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे मैंने सब आपको आज कवर कर दिया। तो चलो फ्रेंड्स अब अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।